जोरों की भूख लगी हो और पेट भर करके कुछ खाना हो तो इससे बेहतरीन रेसिपी और कोई हो ही नहीं सकती। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बेहद मज़ेदार रेसिपी, आपको बहुत पसंद आएगी, बहुत ही चटपटी मज़ेदार है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं। तो प्याज को हम पतला पतला लंबाई में काट लेंगे। काटने के बाद इनको हम हल्के हल्के हाथों से मसल लेते हैं ताकि जितनी भी लेयर्स हैं ये आपस में ज्वाइंट हैं, ये अलग-अलग हो जाएं। तो इसी तरह से हमें दोनों ही प्याज को लंबाई में काट करके मसल करके अलग-अलग कर लेना है। प्याज हमारी कट चुकी है, सभी लेयर्स अलग हो गई हैं। अब हम गैस की तरफ चलेंगे। यहाँ पर हमने एक पैन लिया है। पैन में करीब हम एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल को हम गर्म होने देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो इसमें हम अपनी कटी हुई प्याज को डाल देंगे और इस प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर सुनहरा होने तक बढ़िया से तल लेंगे। तो ये हम बना रहे हैं फ्राइड ऑनियन। जैसे आपने बिरयानी खाई होगी तो उसमें फ्राइड ऑनियन पड़ती है ना, बस उसी तरह से हम फ्राइड ऑनियन बना रहे हैं। तो लीजिए, हमने प्याज को हल्का सुनहरा होने तक तल लिया है। हमें इसको बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस हमने इसको लाइट गोल्डन किया है। अब हम इस प्याज को निकाल लेते हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारी फ्राइड ऑनियन। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, तो इसको हम साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर हमने ली है लाल साबुत मिर्च। तो यहाँ पर मैंने पूरी चार मिर्चें ले ली हैं। ये मोटी वाली मिर्च है तो ज़्यादा तीखी नहीं होती है। अगर आप पतली वाली मिर्च ले रहे हैं ना तो बस दो ही लीजिएगा, वरना तीखी हो जाएगी आपकी रेसिपी। तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सभी मिर्च को हम अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो क्रश करने से हमारे मोटे-मोटे से चिली फ्लेक्स बन करके तैयार हो जाएंगे। अगर आपके पास घर पर पहले से ही चिली फ्लेक्स रखा हुआ है तो आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं। क्रश करने के बाद हमने मिर्च के डंठल को अलग कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे फ्राइड ऑनियन और इसको भी हम अच्छे से मिर्च के साथ मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का उबला आलू लिया है। तो आलू को हम ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेते हैं। आप हाथों की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन याद रहे इसमें गुठलियाँ ना रहे, बहुत अच्छे से मैश करें। तो लीजिए, हमने आलू को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आज हम मैक्सिकन डिश बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही झटपट से बन जाती है। थोड़ा सा हम इसमें ऑरिगेनो डालेंगे। ऑरिगेनो नहीं है तब आप यहाँ पर चाट मसाला डाल करके काम चला सकते हैं। साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देते हैं। ये फ्लेवर के लिए है तो इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा के मसाले नहीं जाएंगे, बस ये दोनों चीज़ें ही हम डालेंगे। और अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो लीजिए हमारी जो आलू की चटपटी मज़ेदार फिलिंग रेडी है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसमें जो फ्राइड ऑनियन है इससे इसका कमाल का टेस्ट आता है। ये बेहद तीखी चटपटी बनी है। तो चलिए इस फिलिंग को हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर मैंने ली है दो रोटियाँ। तो सभी के घर पर रोटी रोज़ाना बनती है, तो आज की रेसिपी हम रोटी से बनाएंगे। यहाँ पर मैंने सुबह की बची हुई रोटियाँ ले ली हैं। अक्सर हमारे घर पर दो चार रोटियाँ ज़्यादा बन जाती हैं, तो आप उससे ये रेसिपी बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार है। बच्चे रोटी नहीं भी खाते तब भी अब वो दौड़ दौड़ कर खाएंगे। देखिएगा कितनी मज़ेदार हम आज की रेसिपी बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टोमेटो केचप ले लिया है और इसको हम अच्छे से रोटी के ऊपर फैला देते हैं। आप यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फ़िलहाल टोमेटो केचप बहुत आसानी से सभी के घर पर मिल जाता है। मैंने यहाँ पर लिया है चीज़। चीज़ को हमने ग्रेट कर लिया है। तो मैंने ये क्यूब चीज़ लिया है। आप यहाँ पर मोज़रेला भी ले सकते हैं या जो भी आपके पास हो स्लाइस है तो वो भी ले सकते हैं। चीज़ डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर बच्चों को पसंद है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। चीज़ को हमने आधी रोटी पर फैला दिया है। इसके ऊपर हमने जो फिलिंग बनाई थी आलू की चटपटी वाली, इसको हम अच्छे से फैला देते हैं और ऊपर से हम थोड़ा सा चीज़ और डाल देंगे। तो हमारी फिलिंग बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब रोटी को हम फोल्ड कर देंगे, हल्का हल्का सा दबा देंगे और साइड से हम थोड़ा सा इसको शेप दे देंगे ताकि जो चीज़ वगैरह है वो बाहर ना आए। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा रोटी का टाकोस बन करके तैयार हो गया है। टाकोस एक मैक्सिकन रेसिपी है जो कि बहुत ही चटपटी मज़ेदार होती है। तो हालांकि इसके लिए आप अलग से जो हमने रोटी बनाई है ना, अलग से भी बना सकते थे, बट मैंने आपका काम आसान कर दिया है। आप इसको रोटी में बनाइए, बहुत ही मज़ेदार भी है और हेल्दी भी हो जाएगी। अलग से आप मैदा वगैरह से इसकी जो सीट बनाएंगे ना तो वो थोड़ा नुकसान भी करती है। तो बस फिर से हम इसी तरह से एक टाकोस और बना करके रेडी कर लेते हैं। तो सेम प्रोसेस में रोटी के ऊपर टोमेटो केचप लगाएंगे, आधे पार्ट में हम इसमें चीज़ डालेंगे, ऊपर से हम रोटी की फिलिंग कर देंगे, फिर से हम थोड़ा सा चीज़ डालेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया चीज़ ऑप्शनल है, नहीं डालना चाहते तो मत डालिएगा। और बस इसको हम फोल्ड कर देंगे और बस इसके हम साइड में एक सा कर देते हैं दबा करके। तो दोनों ही रोटी के टाकोस बन करके तैयार हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ इनको तलने के प्रोसेस में। तो इस पैन में हमने फ्राइड ऑनियन बनाई थी तो वही तेल बचा हुआ है, तो इस तेल में ही हम अपने roti tacos को रखेंगे। अगर आप तेल में इनको नहीं तलना चाहती, घी या बटर में तलना चाहती हैं तो तेल को अलग करके घी या बटर भी डाल सकती हैं। तो बस इनको हम रख देंगे और बिल्कुल फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर इनको ढक करके दो मिनट के लिए नीचे की तरफ सिकने देंगे। क्योंकि हमने इसमें चीज़ डाला है तो चीज़ मेल्ट हो जाना चाहिए अच्छे से, इसलिए हमने इसको कवर कर दिया है। दो मिनट बाद लिड को हटाएंगे और इनको हम स्पैचुला की मदद से पलट लेंगे।
तो आप देख सकते हैं ये नीचे की तरफ कितनी क्रिस्पी हो गई है और इसका कितना प्यारा कलर आ गया है। तो बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है। तो बस अब हम इनको दूसरी साइड से भी बढ़िया से तलने देते हैं या सिकने देते हैं। तो फिर से हम इसको कवर कर देंगे, दो मिनट के लिए फिर से नीचे की तरफ सिकने देंगे। दो मिनट हो चुके हैं, दोनों तरफ से हमारे टाकोस जो है बहुत अच्छे से सिक चुके हैं। आप देख सकते हैं, मैं इसको भी पलट करके दिखा देती हूँ। तो इसको भी हम पलट लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये दूसरी साइड भी बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है और बहुत ही प्यारा सा इनमें कलर आ गया है। तो है ना फ्रेंड्स कमाल की रेसिपी। बच्चे रोटी खाने से बड़े आनाकानी करते हैं, लेकिन ये रेसिपी आप उन्हें बना करके देंगे, गारंटी है बहुत ही मज़े से खाएंगे, उल्टा मांग मांग कर खाएंगे। क्योंकि मैंने इसको बनाया, मेरे बच्चों को बहुत पसंद आया और सभी लोगों को बहुत अच्छी लगी। तो सभी लोग पूछ रहे थे इसको आपने कैसे बनाया। अब साइड में जो आप किनारी देख रहे हैं ना, इसमें आप चाहे तो आलू भुजिया से कवर कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा सा आप लपेटते जाइए, आलू भुजिया अच्छे से चिपक जाएगी, तो ये देखने में और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगेंगे। तो चलिए अब मैं इनको बीच से कट कर लेती हूँ। आप चाहे तो ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, आप चाहे तो इनको काट भी सकते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी बेहद मज़ेदार roti tacos. इंस्टेंट बन जाते हैं, कोई इसमें तामझाम नहीं है, सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो ये एक बेस्ट ऑप्शन है। अगर जोरों की भूख लगी है तो ये रेसिपी बनाना तो बिल्कुल बनता है। इसमें ख़ास बात ये है कि आपका पेट भी भर जाएगा और बहुत ही मज़ेदार चटपटी आपको रेसिपी भी खाने को मिलेगी। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो मुझे तो भाई बहुत ज़ोरों की भूख लगी है, मैं तो इसको खाने जा रही हूँ। तो आप ज़रूर बना करके देखिएगा फ्रेंड्स, फिर आप मुझे खुद ही बताएंगे कि रक्षा सच में ये बहुत मज़ेदार है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.